नमस्कार दोस्तों, वैष्णवी ऑर्गेनिक डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज मैं आपको पशुपालन कैलेंडर के द्वारा अप्रैल और मई महीने की जानवरों की देखभाल की जानकारी देंगे। पशुओं को एच एस बी की रोग से बचाव का टीका अवश्य लगवाएँ अप्रैल माह में। इस माह में अधिक गर्मी की संभावना रहती है। पशुओं में जल व लवण की कमी, भूख कम होना, कम उत्पादन, अधिक तापमान के प्रमुख लक्षण हैं। अतः इससे पशुओं को बचाने का प्रयास करें। पशुओं को दोपहर में छाया वाले एवं हवादार स्थान में रखें। पशुओं को दिन में कम से कम चार बार पानी पिलाने का प्रयास करें। थनैला रोग की पहचान और निदान के उपाय करें। पशु, गाभिन पशुओं को अतिरिक्त आहार दें। एवं ब्याने वाले पशुओं को प्रसूति बुखार से बचाने के लिए 50 से 60 ग्राम खनिज मिश्रण नियमित रूप से दें। पशुओं को बाह्य परजीवी से बचाने के लिए पशु चिकित्सक की सलाह से दवा का छिड़काव नियमित रूप से करें। पशुओं में अंतः परजीवी नाशक दवा पशु चिकित्सक की सलाह से नियमित रूप से दें। पशुओं को संक्रामक रोग जैसे गलघोटू, ब्लैक क्वार्टर, लंगड़ी रोग के प्रतिरोधक टीके को समय पर लगवाएँ। खरीफ में हरा चारा के लिए ज्वार एवं मक्का की बुआई करें। हरे चारे की फसल से अधिक उत्पादन लेने के लिए उन्नत किस्म के बीज का प्रयोग करें। गाभिन गर्मी अधिक होने पर फसल की सिंचाई सायंकाल में शाम को करें। इस मौसम में पशुओं को लवण, विशेषकर फास्फोरस की कमी के कारण पाइका के लक्षण नजर आने लगते हैं। अंतः पशुओं को खनिज मिश्रण लवण अवश्य दें। प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, खनिज, विटामिन सभी संतुलित मात्रा में प्राप्त करने के लिए पशुपालक एजोला घास का प्रयोग करें। हरा घास के लिए बोई गई मक्का, बाजरा एवं ज्वार की कटाई चाल चालीस से पचास दिनों में अवश्य करें। पशुपालक को ध्यान देना चाहिए कि जो मई महीने में इस माह में अधिक गर्मी रहती है, साथ ही कुछ स्थान पर आंधी तूफान के साथ वर्षा भी होती है। अधिक गर्मी से पशुओं में लू लगना एवं जल एवं लवण की कमी, भूख कम होना एवं कम उत्पादन जैसे लक्षण देखने को मिलते हैं। पशुओं को धूप व लू से बचाने का उपाय करें। पशुओं में पशुओं को छायादार स्थान पर रखें एवं पानी की पर्याप्त उपलब्धता सुनिश्चित करें। पशुओं में लवण की कमी नहीं होने पाए, इस हेतु लवण मिश्रित निर्धारित मात्रा में दाने व पानी में मिला कर दें।
पशुओं में आहार में मौसम के अनुसार आवश्यक बदलाव करें। पशुओं के आहार में गेहूँ का चोकर और जौ की मात्रा बढ़ाएँ। पशुओं में दुग्ध उत्पादन क्षमता बनी रहे, इसके लिए उसे संतुलित आहार अवश्य दें। पशुपालक भाई, आप लोग ध्यान रखें कि दुग्ध उत्पादन क्षमता बनाने के लिए आपको बाह्य परजीवी जैसे चमोकन है, पेट की कृमि से बचाव का उचित प्रबंधन करें। और खरीफ में हरा चारा लेने के लिए ज्वार एवं मक्का की बुआई करें और हरे चारे की फसल से अधिक उपज हेतु उन्नत किस्म के बीज का प्रयोग करें। खास करके पशुपालकों को अप्रैल और मई महीने में गर्मी से बचाव के लिए, लू से बचाव के लिए पशुपालकों को टाइम से स्नान, पशुओं को टाइम से स्नान भी कराना चाहिए। साथ ही सुबह और शाम को ही जानवर को बाहर निकले दे, दोपहर में बिल्कुल घर में रहने दें। थैंक यू, धन्यवाद।